तो चलिए दोस्तों, आज हम बनाते हैं मछली। तो मछली बनाने के हम इसमें तीन तरीके आपको बताएँगे। सबसे पहले बताएँगे कि आपको मछली को वॉश कैसे करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हम सबसे पहले मछली को वॉश करेंगे। तो रुखड़ा जगह ले लेंगे और रुखड़ा जगह पे इस मछली को हम घीसना स्टार्ट करेंगे। बारी बारी से टोटल मछली को घीस लेंगे, पानी हल्का हल्का डाल करके, तो जो इसके स्किन का जो गंदगी होता है वो निकल जाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि हम मछली को घीसना स्टार्ट कर दिए हैं। और मछली धोने के बाद हम आपको बताएँगे कि मछली फ्राई कैसे करते हैं और उसके बाद बताएँगे आपको कि मछली को सालन वाले कैसे बनाते हैं, वो भी सरसों के मसाले से। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हम मछली को घिसना शुरू कर दिए हैं। अच्छे से इसको घिस लेंगे और घिसने के बाद टोटल जो ये स्किन का गंदगी है निकाल लेंगे और इसके बाद इसको पानी से हम वॉश करेंगे। कम से कम पानी से आपको तीन चार बार धोना होगा मछली को, तब जाके ये पूरा क्लियर होता है। तो यहाँ पे देखिए टोटल मछली को हम घिस चुके हैं, पूरा क्लीन दिखाई दे रहा है। अब हम इसको पानी से करेंगे वॉश। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो चलिए अब हम धोते हैं इसको। ये टोटल घिस चुके हैं बारी बारी से। उसके बाद यहाँ पे देखिए हम क्लीन कर चुके हैं और झरने वाले बर्तन में हम इसको रखे हैं। हम झरने वाले बर्तन में रख लेंगे ताकि इसका पानी जो है पूरा टोटल बाहर निकल जाए और ये फिश जो है अच्छा से पानी से बाहर आ जाए। तो देखिए उसके बाद हम एक बर्तन में इसको अलग कर लिए हैं पानी निकलने के बाद। अब इसमें हम आपको कुछ मसाला बताएँगे आपको क्या क्या ऐड करना है। तो ये अब हम चलते हैं फ्राई का प्रोसेस बताने आपको। तो यहाँ पे अब मसाला जो दिख रहे हैं जो ग्राइंड करके हम रखे इसमें है सरसों, लहसुन और जीरा मरीच, प्याज का पेस्ट। तो इसमें से हम डालेंगे दो चम्मच, जो कि हमारा मछली है वन के जी, इसमें हम दो चम्मच डालेंगे छोटे स्पून से। इसके बाद हम डालेंगे इसमें स्वाद अनुसार नमक। तो हम इसमें हाफ स्पून नमक ऐड कर रहे हैं। आप देख सकते हैं आपको नमक अपने हिसाब से अपने स्वाद अनुसार लेना है। उसके बाद आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किए हैं इसमें। उसके बाद हमें दो चम्मच बेसन ले लेना है, चने का बेसन जो होता है वो दो चम्मच इसमें ऐड कर लेना है। उसके बाद इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है, बराबर पूरा अच्छे तरह से टोटल हमें मिक्स कर लेना है मसाला को फिश में।
और टोटल मिक्स करने के बाद इसको हम 10 मिनट के लिए अलग रख देंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा फ़िश जो है टोटल हम मिक्स कर चुके हैं यहाँ पे। अब इसको हम 10 मिनट के लिए रेस्ट दे देंगे। उसके बाद फिर हम बताएँगे आपको आगे का प्रोसेस क्या है। तो हमारा 10 मिनट होने वाला है कंप्लीट। अब हम चलते हैं डायरेक्ट चूल्हे पे। तो अब चूल्हे पे आइए और फिर हम कढ़ाई को बैठाएँगे यहाँ पे चूल्हे पर और फ्लेम ऑन कर देंगे। फिर कढ़ाई को हीट होने देंगे। उसके बाद इसमें तेल ऐड करेंगे हम। तो यहाँ पे हम डेढ़ सौ ग्राम तेल ऐड किए हैं इसमें, आप देख सकते हैं यहाँ पे। इसको हीट होने में कुछ सेकंड का टाइम लगेगा। तो यहाँ पे फाइनली हमारा तेल जो है हीट हो चुका है। इसके बाद हम बारी बारी से मछली को इसमें ऐड करेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा फ़िश भी रेडी है और इधर तेल भी रेडी है। तो अब हम डालना इसमें शुरू करते हैं। तो चलिए फिर यहाँ पे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हम फ़िश को डालना स्टार्ट कर दिए हैं। इसमें आराम आराम से आपको डालना होगा या चम्मच को सपोर्ट से आपको डाल लेना होगा, क्योंकि हम तो हाथ ही से यूज़ करते हैं यहाँ पे। अगर आपको डर लगे या तेल से ज़्यादा ये होता है कि कभी कभार हाथ भी जल जाता है तो आप चम्मच के सपोर्ट से भी इसमें डाल सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जितना तेल में आ पाएगा उतना आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो देखिए हमारा सात आठ पीस इसमें आया है। इसके बाद हम इसको पाँच मिनट के लिए इसको पकने देंगे मीडियम फ्लेम पे। और पाँच मिनट हमारा फाइनली हो गया है। अब इसको हम बारी बारी से पलट देंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक तरफ़ का फाइनली हमारा पूरा पक चुका है। अब सेकंड तरफ़ का हमें पकाना है। तो देखिए अभी भी ये बहुत खूबसूरत और बहुत ही लाजवाब टेस्टी दिख रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये बहुत ही लजीज होता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक तरफ़ का फाइनली पूरा रेड रेड हो चुका है, अच्छे से पक चुका है। अब दूसरे तरफ़ का हम पकाना शुरू करेंगे। यहाँ पे जो है टोटल हम machhali को पलट चुके हैं और इसको भी हम चार पाँच मिनट मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे। फ्राई बनाने में ज़्यादा समय आपको नहीं लगेगा। हम बहुत ही simple तरीके से आपको बता रहे हैं, ये इसमें समय भी कम लगेगा और झंझट भी कम है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी दूसरे तरफ़ का पकना शुरू हो गया है। ये भी फाइनली हमको चार मिनट, लगभग चार से पाँच मिनट के अंदर ये भी पक जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा फ़िश जो है फाइनली पक चुका है। अब इसको हम बारी बारी से निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत ही दिख रहा है, देखने में भी मुँह से पानी छूट रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हम बारी बारी से इसको निकाल लेंगे। टोटल निकालने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे हम अलग बर्तन में रख चुके हैं। तो बहुत ही मस्त, ये बहुत ज़बरदस्त दिख रहा है, बहुत ही लाजवाब ऐसे होता है। आप simple तरीके से बनाएं fish fry को। और जो बचा था हमारा फ़िश जो फिर वैसे ही स्टेप बाय स्टेप जैसे हम आपको बताए थे, हीट कर लेना है तेल को, फिर आपको डालना है, फिर पकाना है, फिर पलट देना है। वैसे ही आपको हम दूसरे स्टेप में भी ये जो बचा था हमारा machhali वो हम टोटल फ्राई कर लेंगे। तो ये सेकंड स्टेप हमारा चल रहा है। इसके बाद हम आपको फ्राई ये निकालने के बाद अब हम आपको बताएंगे कि ये सालन वाला machhali kaise बनाएंगे। तो machhali के लिए सालन हम कैसे तैयार करेंगे तो वो हम आपको बताएंगे। तो यहाँ पे फ़िश जो है हम फिर सेकंड स्टेप भी टोटल हम निकाल चुके हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे हम पूरा machhali को निकाल चुके हैं। आपको हम दिखाते हैं हाथ में लेकर के, देखिए कितना ज़बरदस्त ये हुआ है। ये फ्राई जो है बहुत ही ज़बरदस्त हुआ है। आप देख सकते हैं बहुत simple तरीके, बहुत कम मसालों के साथ बहुत ही लाजवाब होता है। तो हम अब आपको आगे का प्रोसेस बताते हैं कि machhali ka salan kaise बनाएंगे, इसके सालन के साथ कैसे हम रेसिपी को तैयार करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारा fish fry जो है फाइनली रेडी हो चुका है। इसके बाद अब हम आपको बताते हैं और दिखाते भी हैं। यहाँ पे देखिए fish fry हो गया हमारा। और यहाँ पे लिए हैं स्वाद अनुसार मिर्च और आधा चम्मच मेथी। इसमें है आपको पहले ही बताया है जीरा, मिर्च, लहसुन और प्याज और धनिया है इसमें। इसका पेस्ट जो बनाकर हम पहले ही रखे थे, आपको बताए हैं। और इसके बाद अब हम कढ़ाई में तेल को हीट करेंगे। तो यहाँ पे है हमारा सौ ग्राम के लगभग तेल, एक के जी हमारा फ़िश है। तेल गर्म होने के बाद ये जो मेथी आपको दिखाए हैं, ये मेथी टोटल इसमें डाल देना है। तो अब देख सकते हैं यहाँ पे हम टोटल मेथी को इसमें डाल चुके हैं तेल में। अब इसको ब्राउन होने देंगे। हम ब्राउन होने तक इंतज़ार कर लेंगे। चार पाँच सेकंड में फाइनली ये ब्राउन हो जाता है। आपको मीडियम फ्लेम रखना है, याद रखिएगा मीडियम फ्लेम रखना है। हाई फ्लेम कीजिएगा तो मसाला कढ़ाई से तेल से अलग हो जाता है, उड़ने लगता है। तो अब देख सकते हैं यहाँ पे हमारा मेथी जो है फाइनली पक चुका है। अब इसमें हम हरी मिर्च को डाल देंगे। आप चाहे तो लाल मिर्च भी इसमें ऐड कर सकते हैं और आप चाहे तो मसाले में भी ग्राइंड कर सकते हैं मिर्चा को, या पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, जो आपको पसंद हो। हमें ग्रीन चिल्ली पसंद है, हम ग्रीन चिल्ली यूज़ करते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा मिर्चा भी फाइनली हो चुका है। अब जो ये मसाला है जो ग्राइंड करके हम रखे हैं वो इसमें हम डाल देंगे। तो इसमें डाल करके हम इसको ढक देंगे, क्योंकि अगर ढकेंगे नहीं तो फिर ऊपर की तरफ मसाला उठेगा तो फिर कुछ जल सकता है हाथ मुँह वगैरह कुछ भी। तो आप देख सकते हैं टोटल हम मसाला इसमें डाल चुके हैं और यहाँ पे हम ढक्कन हटा करके देखिए हम दिखा रहे हैं यहाँ पे। अब इसमें डालेंगे हम स्वाद अनुसार नमक सालन बनाने के लिए, और इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा हल्दी पाउडर आधा चम्मच। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हम डाल चुके हैं। इसके बाद हम अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे कि हमारा मसाला जो है थोड़ा सा पतला से पकेगा तो अच्छा, थोड़ा टाइम लेकर पकेगा तो अच्छा टेस्ट इसका होता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे नहीं मसाला में हम पानी डाल चुके हैं और इसमें तीन हम ये खट्टा अचार डाले हैं, अमड़ा। आपके पास मैंगो का भी अचार होगा तो आप मैंगो यूज़ कर सकते हैं, लेमन भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हम अमड़ा का अचार इसमें डाले हैं क्योंकि इससे टेस्ट बहुत ज़बरदस्त होता है। और इसके बाद हम आपको दिखाते हैं, ये तीन चार मिनट के बाद हम ढक्कन को हटाए हैं और यहाँ पे देखिए पानी जल चुका है और मसाला भी हमारा पकना स्टार्ट हो चुका है अच्छे से। इसको हम अच्छे से मिक्स कर करके पका लेंगे, जलने नहीं देंगे। ध्यान रखिए कि इसको जलने नहीं देना है, अगर जल गया तो फिर इसका टेस्ट टोटल बिगड़ जाएगा। तो इसको हम मीडियम फ्लेम पे पकाते रहेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो है सेवेंटी फाइव परसेंट पक चुका है और पच्चीस परसेंट पकाना है हमें। पच्चीस परसेंट अब बहुत कम समय लग जाए, फाइनली तीन से चार मिनट में हमारा मसाला पूरा अच्छी तरह से पक जाएगा। और मसाला पकने के बाद हम आपको बता रहे हैं कि मसाला पकने के बाद मसाला और तेल दोनों अलग-अलग दिखाई देगा। अच्छी तरह से मसाला पक जाने पर अगर आपको पता नहीं हो तो आप समझ लेना कि जो हमारा मसाला ये पक रहा है मछली का सरसों वाला मसाला, तो ये हम देखिए, हम अलग करके दिखा रहे हैं आपको। ये देखिए हमारा मसाला जो है अलग निकाल चुके हैं, बीच में हमारा तेल जो है सब बीच में आ रहा है, दिखाई दे रहा है, मतलब हमारा मसाला पक चुका है। अगर ये अलग-अलग नहीं होगा तो आपको अंदाज़ा कर लेना कि ये मसाला फाइनली पका नहीं है। तो आप देख सकते हैं ये अच्छे से पक चुका है। अब इसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे। इसको सालन तैयार कर लेंगे। अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो चलिए अब हम पानी को इसमें डालते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम पानी को इसमें डाल चुके हैं। ये लगभग है 300 ग्राम पानी, इसमें ज़्यादा नहीं है पानी। अगर आपको पतला चाहिए तो आप और भी पानी यूज़ कर सकते हैं, अगर आपको ज़्यादा गाढ़ा चाहिए तो और कम पानी यूज़ कर सकते हैं। आपको जितना मोटा पतला पसंद हो सालन उतना आप रख सकते हैं, लेकिन मीडियम रखें तो बेहतर होगा। उसके बाद हम इसको ढक देंगे। ढकने के बाद 2-3 मिनट के लिए उबलने देंगे इसको। ये यहाँ पे उबलना स्टार्ट हो चुका है। अब इसमें हम मछली को ऐड करेंगे जो फ्राई करके रखे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा फ्राई मछली है जो टोटल हम इसमें डाल चुके हैं। अब इसको हमें हल्के हाथों से इसको अलग-अलग करके मिक्स कर लेना है अच्छे से, सालन के अंदर डुबो देना है इसको। और इसको 4 से 5 मिनट के लिए इसको पकने देंगे मीडियम फ्लेम पे। और पकने के बाद हम उतार लेंगे चूल्हे से। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा फ़िश जो है पकना शुरू हो गया है। और इसको हम 4-5 मिनट के बाद उतार लेंगे चूल्हे से। उसके बाद हम आपको बताएंगे। तो इसको ढक देंगे, ढक के हम पकने देंगे इसको। तो यहाँ पे देखिए 4-5 मिनट हमारा फाइनली पक चुका है और हम चूल्हे से कढ़ाई को उतार चुके हैं। अब हम आपको दिखाते हैं कि हमारा जो है फ़िश का सालन वाला रेसिपी कैसा हुआ है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हम ढक्कन को अभी हटा रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारा जो फाइनली है रेसिपी तैयार हो गया है फ़िश का। और यहाँ पे हम यह धनिया का पत्ता कट करके रखे हुए हैं। अब हम इसको इसमें डाल देंगे। तो पूरा पकने के बाद इसमें हम धनिया का पत्ता ऐड कर दिए हैं। इससे क्या होता है कि बहुत खूबसूरत दिखता है, दिखने में भी बहुत खूबसूरत लगता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है। मछली में तो धनिया का पत्ता लाजमी चाहिए। तो फाइनली हमारी रेसिपी तैयार हो चुकी।